Hello Class 9, Welcome to Learn with Zenith Guru. मैं हूं Nikkei Pandit और आज की Class में हम स्टार्ट करने वाले हैं Chapter 2. Chapter 2 क्या है? Is Matter Around Us Pure? क्या matter, जो हमारे आसपास का matter है, क्या वो pure है या impure है? हम कैसे बताएंगे कि कौन सा matter pure है, कौन सा matter impure है? फोर सपोस मैं आपको देती हूं कि आपके पास घी है, जो घी आप डेली यूज करते हो, जो घी आप डेली खाते हो, अब आप मुझे यह बताई, क्या वो घी pure है या नहीं है? तो आप क्या बोलोगे? हम घी खाते हैं, यानि कि वो pure ही होगा, तभी तो हम खाते हैं, है ना? तभी तो हमारे ममा हमको घी देती हैं, अगर वो pure नहीं होता, तो वो हमें क्यूँ देती? तो देखो, आपके according वो घी pure है, आप जो milk लेते हों, ठीक है? वो क्या है? आपके according pure है, बट क्या वो चीज जो आपके लिए pure है, क्या वो scientificallyly pure है? साइंटिस्ट के according pure का क्या मतलब होता है, हम ये जानेंगे, ठीक है? सबसे पहला क्या है? वोट इस pure, pure का मतलब आपको पता होना चाहिए, देखो, normally हमारे लिए pure क्या है? अगर मान लो हम कोई भी चीज खा रहे हैं, कोई भी खाना खा रहे हैं, अगर उसमें कोई unwanted substance आके गिर जाता है, या फिर कोई ऐसी चीज़े जो हमारे लिए harmful है, तो हम बोलेंगे कि वो pure नहीं है, ठीक है? बाकि जितनी भी चीज़े हम खाते हैं, वो हमारे लिए क्या है? कि वो pure है, सबसे पहले मतलब समझेंगे pure का, ओके, स्टार्ट करें, सबसे पहले क्या है, what is pure? सबसे पहला हमारा question है, what is pure? तो इसका हम क्या लिखेंगे? When a scientist say something is pure, according to scientist की बात कर रहे हैं हम, okay? When a scientist say, when a scientist say something is pure, something is pure, that means, something is pure, that means, और that means की जज़ा, it means हम कर सकते हैं, something is pure, it means, it means, that all the constituents particles, all the constituents particles of that substance, of that substance are the same in their, in their chemical nature, in their chemical nature. अब देखो इसका क्या मतलब है? According to scientist, pure का मतलब है कि अगर कोई भी substance है, फिर कोई भी चीज बनी है, तो वो सिरफ एक टाइप की चीज से हैं मिलके बनी होनी चाहिए. ठीक है, जैसे कि अगर हम iron की बात करें, तो iron के अंदर क्या होता है? सिरफ iron के ही particles होते हैं. अगर यहाँ पे एक iron की rod ले ले हम, यह क्या है? Iron का rod है. तो यह iron का rod के अंदर सिर्फ किस-किस के elements present होंगे? सिर्फ iron के ही elements present होंगे. ऐसा नहीं है कि इसमें gold भी होगा, इसमें copper भी होगा, इसमें zinc भी होगा. ऐसा इसके अंदर नहीं है. सिर्फ iron. Only element of iron is present. तो हम क्या कह सकते हैं? कि यह जो iron का rod ही कैसा है, यह pure है. ठीक है? अगर इसके अंदर mixture present होता, तो हम कहते हैं कि यह pure नहीं है. प्यॉर का मतलब समझ आया, scientist के according pure क्या है? कोई भी ऐसी substance, कोई भी ऐसी चीज, जो सिर्फ एक type के element से मिलके बना हो. या फिर, दो से भी अगर मिलके बना होगा, तो वो उसकी pure form में होगा और एक fixed composition से मिलके बना होगा. ऐसे substance को हम बोलते हैं कि वो pure होगा. क्लियर है इतना? अब इसके बाद हम करते हैं classification of matter. हम first chapter में भी classification कर चुके हैं matter का. हमने यह देखा था कि matter को कैसे classify करेंगे, जहाँ पर हमने matter को chemically and physically classify किया था. यहाँ पर क्या है? matter को जो हम classify करेंगे तो वो किस किस में classify होगा? एक pure substance में और दूसरा होता है mixture. first is pure substance and another is mixture. अब देखो यह pure substance भी for the two में categorize होता है और same as mixture. pure substance को हम categorize करते हैं element और compound की उसमें. ठीकी, compound की फॉर्म में. pure substance is divided into element. यहाँ पर हो जाएगा element and another one is compound. and mixture is categorized into homogenous mixture and heterogeneous mixture. यहाएगा homogenous mixture. homogeneous mixture and second one is heterogeneous mixture. heterogeneous mixture. ठीके, सबसे पहले हम mixture वाले पार्ट को complete करेंगे. आज की class में हम mixture, homogenous, heterogeneous solution क्या होता है? यह सारी चीज़े देखेंगे. okay, start करते हैं फिर, क्या है हमारा mixture क्या होता है? देखो, mixture, heading है हमारी. mixture, दिख रहा है यह? हाँ. तो mixture क्या होता है? अगर हम दो या फिर दो से ज़ादा चीज़ों को मिला के, एक नया product बनाते हैं, जिसमें, वोजे दो या फिर दो से ज़ादा में चीज़े मिलाई है, it may be solute, may be solvent. तो उनका एक fix composition नहीं होता. पोर suppose अगर मैं आपसे कहूं कि चाय बनानी हैं, ठीके सिर्फ बनानी हैं, हम चाय बना रहे हैं, तो हमने चार अलग-अलग लोगों को दे दिया, मालो कि चार लोग हैं, ये एक हैं, कोई भी हो सकता है, ठीके अगर अपने आपको मानना हैं, तो खुद को भी मान सकते हो, चार नहीं, तीन ही लेते हैं, ठीके, ये कोई एक A person है, ये B person है, और ये C person है, क्या हम ने इनको काम दिया, चाय बनाने का, ये चाय बना रहे हैं, ठीके, अब सब को पता है कि चाय के अंदर क्या-क्या चीज़े डलती हैं, क्या-क्या ले लिया, ठीक है, milk के बाद water लिया है water के बाद हमने लिया है sugar sugar के बाद हम लेंगे tea leaf ठीक है, tea leaf हमने लिया है ये सारी चीज़े चाय बनाने के लिए essential है अब जो a person होगा मानगो अगर दो लोगे के लिए चाय बनानी है तो a person ने क्या किया कि two cup इसने milk लिया है one cup water लिया है और two spoon sugar लिया है और one spoon tea leaf लिया है ठीक है, ये था a का composition ऐसे ही b की बात करें तो b ने क्या किया one cup milk लिया है one cup water लिया है ठीक है, sugar भी one लिया है one tea spoon and tea leaf भी one tea spoon लिया है same as अगर हम सी की बात करें तो सी ने क्या किया one cup milk लिया है और two cup water लिया है sugar three spoon लिया और tea leaf कितना लिया two spoon लिया है अब देखो, इन तीनों ही person ने क्या क्या चाय बनाई अब आप मुझे बताओ क्या चाय बनेगी देखो, composition चाय कुछ भी हो ultimately चाय तो बनेगी ही भले ही बेकार बने, कोई बात नहीं बड़ चाय यहां से बनेगी last में हम result अगर देखें तो तीनोंने एक compound तीनोंने एक cheese बनायी तीनोंने एक mixture बनाया είναι बनाया जिसको composition यह है बड़ आप बढ़ गी बताओ क्या इनोंने fix composition लिया है किसी ने milk जादा ले लिया किसी ने water जादा ले लिया किसी ने sugar जादा लिया आ बड़ last का जो हमारा product है वो क्या है चाय है ना हमारा मोटिफ क्या था चाय बनाने का था हमने चाय बना लिया तो इसमें क्या है कि mixture में हम तू या फिर तू से ज़्ञाधा compounds, elements use करते हैं, mixture बनाने के लिए molecules use करते हैं, बट उनका कोई ratio fix नहीं होता हमें सिर्फ end product से मतलब है कि ये चीज बननी चाहिए अब उस चीज को बनाने के लिए कितना ratio fix होना चाहिए वो mixture के concept में नहीं आता, बट यहीं अगर हम compound की बात करें, अगर मैं बोलू कि water बनाना है, पानी बनाते हैं आज हम, ठीक है तो चाहे A person हो, B person हो या C person हो, सबको पता है पानी बनाने के लिए 2 mol hydrogen चाहिए और 1 mol oxygen चाहिए इसके अलावा अगर हमने इसका composition change किया, तो water का formation नहीं होगा यानि कि यहाँ पे हमने देखां कि water बनाने के लिए ratio fix होना चाहिए लेकिन चाहे बनाने के लिए ऐसा कुछ भी नहीं था है ना, तो हम इसी तरीके से compound और mixture में categorize करेंगे compound क्या होता है, when two or more elements और molecules combine together in a fixed ratio तो हमारा compound बनता है वहीं जो mixture होता है इसमें क्या होता है, two or more elements combine, but not in a fixed ratio चाहे बनाते समय हमने ratio fix नहीं देखा किसी ने कुछ ingredients जादर डाला है किसी ने कुछ कम डाला है, but last में हमारी चाहे बन गए, but इस case में water नहीं बन पाएगा तुम्हारा मन कर रहा है कि दो hydrogen लिया, ठीक है दो hydrogen लिया, दो oxygen लिया तो क्या ये water बनेगा? ये बन जाएगा H2O2 जो कि होता है hydrogen पर oxide, क्या हो जाएगा? hydrogen पर oxide तो यानि कि compound बनाने के लिए ratio हमेशा fix होना चाहिए, ओके clear है? अब हम definition लिखेंगे कि mixture की definition क्या होती है mixture इतना explain करने के बाद आपको mixture और compound में I hope की difference पता चल चुका होगा कि कब कैसे substance को हम बोलेंगे कि ये mixture है और कब कैसे substance को बोलेंगे कि ये क्या है? compound है mixture की definition क्या हो जाएगी? mixture are mixtures are constituents mixture are constituted by more than more than two kind of pure form two kind of pure form mixture are the constituents by more than two kind of pure form of matter ठीक है? which are not chemically which are not chemically combined together which are not chemically combined together इसका क्या मतलब है? देखो जो compound होता है उनको उपने हातों से अलग नहीं कर सकते बट mixture क्यूंकि chemically combined नहीं होता है we can separate them ओके? example क्या हो जाएगा? mixture का example है like soft drinks अभी हमने चाई बनाई है तो टी लिख सकते हैं ठीक है? minerals etc यह क्या है? यह है हमारे mixture अब दो टाइप के mixture की बात की थी हमने कौन-कौन से दो टाइप थे? एक था हमारा homogenous mixture homogenous mixture and second one is heterogeneous mixture heterogeneous mixture अब हम यह देखेंगे की homogenous mixture क्या होता है और heterogeneous mixture क्या होता है? homogenous की बात करें तो homogenous mixture ऐसा mixture होता है जहां पर हम solute और solvent में differentiate नहीं कर सकते हैं solute और solvent के एक जगर बात करें देखो अगर आपको भी solute और solvent नहीं पता है कोई बात नहीं अभी इसके बाद हम solution का topic ही discuss करेंगे वहाँ पर बताऊंगे कि solute क्या होता है solvent क्या होता है जब आप confused हो जाते हो कि कैसी चीज़ों को हम बोलेंगे कि यह solvent है कब बोलेंगे कि यह solute है तो उसके बारे में भी आपको बता दूँगी ठीके बट mixture क्या होता है जैसे ही एक ग्लास पानी ले लो और sugar ले लो यहाँ पर क्या लो sugar ले लो प्लस water ले लो तो जब मैं water में sugar को dissolve करूँगी तो sugar क्या है पूरी तरीके से dissolve हो जाएगा जब हमें solute और solvent की बीच का difference ना पता चले ठीके जब solute पूरी तरीके से solvent पे dissolve हो जाए उस solution को हम बोलते हैं कि वो एक homogenous mixture है ठीके homogenous mixture when solute when solute completely when solute completely dissolve when solute completely dissolve in solvent is known as homogenous mixture is known as homogenous mixture और homogenous mixture में हमें boundaries visible नहीं होती किस ठाइप की boundaries की बात कर रही हूं मैं हाँ पे अगर glass में हमने एक glass पानी में हमने चीनी मिला दिया और वो पूरी तरीके से जब उसमें मिल चुका है और अगर कोई homogenous mixture में क्या है there is यहाँ पे हो जाएगा there is no visible boundaries ठीके example आपको पता ही है salt plus water, sugar plus water और milk plus water इंका हमारा क्या बनेगा? homogeneous mixture बनेगा और एक बात इंका हमारा क्या बनेगा? homogeneous mixture बनेगा और एक बात interesting बात बताती हूँ मैं भी आपको पता हो यह जो salt and water होता है salt and water की composition को हम बोलते हैं brine solution इसको हम बोलते हैं brine solution अगर कहीं पे भी brine solution लिखा दिख जाए तो समझ जाना यह नमक वाले पानी की बात कर रहे हैं अब आता है heterogeneous mixture heterogeneous mixture क्या होता है जहां पे solute completely dissolve नहीं होता है solvent में and there is visible boundaries हमें अलग के पता चल रहा होता है कि solute कहां है और solvent कहां है तो यहां पे क्या हो जाएगा when solute is when solute is partially when solute is partially dissolved in solvent when solute is partially dissolved in solvent is known as is is known as heterogeneous mixture heterogeneous mixture okay and there is and there is visible boundaries there is visible boundaries वहां पे क्या होता है visible boundaries होती है example क्या है like sand plus water अगर हम sand डालेंगे water में तो क्या सैंड विजिबल होगा अपकोर्स होगा second one is oil and water आप सबको पता है कि जो oil है वो water में dissolve नहीं हो सकता but हम ऐसा कर सकते हैं कि oil को water में dissolve कर सकते हैं ठीक है जब आप 12 में जाओगे surface chemistry का chapter पढ़ोगे तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि हम emulsifier की help से oil and water को add कर सकते हैं जो हम body lotions वगेरा use करते हैं उसे दोनों के compositions होते हैं तो वो कैसे attach की जाते हैं वो emulsifier की help से attach की जाते हैं कि oil and water को हमने mix कर दिया है ठीक है हमने mixture complete कर लिया है mixture के बाद अब हम बात करेंगे solution की कि solution क्या होता है अब आता है solution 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 is a homogeneous mixture of solute and solvent जब solute और solvent को हम add करते हैं तो solution बनता है यहाँ पर हम लिख सकते हैं solution is a homogeneous solution is a homogeneous mixture of mixture of solute and solvent solute and solvent अब देखो हमने इक है तो दिया की solution क्या होता है solute and solvent का mixture होता है बड़ अब हमें यह भी तो पता होना चाहिए solute and solvent क्या है क्योंकि आप लोग confused हो जाते हो कैसे पता करें की कौन सो solute है कौन सो solvent है तो देखो solute क्या होता है solute जो हमेशा कम quantity में present होता है it always present in it always present in lesser quantity it always present in lesser quantity जो हमेशा lesser quantity में present होता है उसको हम solute कहते हैं and आनर्दर क्या हो जाएगा और कैसी हम identify करेंगे जो solute होता है वो अपनी identity को lose कर देता है solvent में dissolve होने के बाद it lose its identity वो अपनी identity को loss कर देता है कैसे? जैसे sugar हमने क्या क्या water में sugar को add किया जब sugar पूरी तरीके से water में dissolve हो जाएगा तब हम identify नहीं कर पाएगे कि solute कितना था और कहा गया यानि कि वहाँ से solute जो है वो गायब हो गया उसके identity जो है वो खतम हो गई पहले कैसा था? पहले solid nature का था बट अब हमें ना solid दिख रहा है प्रेजंट होता है solvent solvent हो जाएगा इट इट अल्वेश इट अल्वेश प्रेजंट इन higher quantity it always present in higher quantity and it retain its it retain its identity और वो अपनी identity क्या करता है? retain करता है ठीक है? lose नहीं करता है इसलिए जितने भी solution होते हैं वो किस पर depend करते हैं? वो सिर्फ होर सिर्फ जो solution है वो सिर्फ सिर्फ solvent पर depend करता है ना कि solute पर हम क्या लिखेंगे? solution depends on solution depends on the nature of nature of solvent जिस nature का solvent होगा उसी nature का solute होगा अगर solvent हमारा liquid है तो solution जो बनेगा वो भी कैसा बनेगा? liquid ही बनेगा ठीक है? हमें solute से फरक नहीं पड़ता है solute चाहे gas हो चाहे solid हो चाहे liquid हो उससे हमें कोई मतलब नहीं है जो solution होगा वो सिर्फ और सिर्फ solvent पर ही depend करेगा अगर हमारा solvent gas है तो हमारा solution कैसा बनेगा? वो भी gas nature का ही बनेगा अगर solvent हमारा solid है तो solution कैसा बनेगा? ये भी solid ही बनेगा ओके? So solution is always depend on the nature of क्या? solvent ठीक है? solution is always depend on the nature of solvent clear है इतना? अब इसके बाद हम करेंगे property of solution कि solution की क्या property है? properties, properties of solution, तो देखों, पहली property तो क्या है कि वो एक homogeneous है, ठीक है, हम क्या लिख सकते हैं, a solution is a homogeneous mixture, a solution, a solution is a homogeneous mixture, और क्या हो सकता है, देखो, solution की जो particles होते हैं, वो इतने छोटे होते हैं कि हम उसको अपनी naked eye से नहीं देख सकते हैं, ठीक है, वो बहुत जादा छोटे होते हैं, हम इसमें क्या लिख सकते हैं, the particles of solution, the particles, the particles of solution is very tiny, ठीक है, कितने छोटे होते हैं, one nanometer जितने छोटे होते हैं, one nanometer in diameter, उनका जो diameter होता है, वो इतना छोटा होता है, diameter, ठीक है, we cannot, we cannot see, we cannot see by our naked eye, हम उसको अपनी आखों से नहीं देख सकते, ठीक है, and third क्या हो सकता है, देखो, solution को हम physically separate नहीं कर सकते, क्योंकि solution एक mixture बन चुका है अभी यहाँ पे, मान लो कि एक sugar ले लिया, sugar का solution ले लिया, और एक filter paper ले लिया, तो क्या filter paper की help से आप sugar और water को separate कर पाओगे, क्या filter paper में आपने solution पोर किया, अब क्या होगा नीची से पूरा solution ही निकल जाएगा, अगर उसमे crystals हुए sugar के, तब तो आप separate कर पाओगे, बट अगर उसमें crystal नहीं हुँगे, तो आप कैसे separate कर पाओगे, ठीक है, तो हम उसको separate नहीं कर सकते हैं, ऐसे solution को, homogeneous solution को हम separate नहीं कर सकते हैं, by the process of filtration, ओके, हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, the solution और the solute particles, the solute particles, the solute particles, the solute particles cannot be, cannot be separated, cannot be separated from the mixture, from the mixture by the process of, by the, by the process of filtration, हम filtration की help से उनको separate नहीं कर सकते हैं, port क्या है, अगर हम solution पे beam पास करेंगे, हम solution पे light पास करेंगे, तो वो light क्या है, ना तो scattered होगी और नहीं हमें उस solution के बाहर light visible होगी, यानि कि जो solution है, जो homogeneous solution है, वो light को scattered नहीं करता है, ना ही उसे पास होने देता है, ओके हम क्या लिख सकते हैं, they do not, they do not scattered, they do not scattered a beam of light, a beam of light passing from, beam of light passing from the mixture, ठीके, beam of light passing through the solution, beam of light passing, beam of light passing, beam of light passing through the solution, passing through the solution, और क्या हो सकता है, अगर आपने कोई solution बनाया है, शुगर और वाटर का, या फिर सॉल्ट और वाटर का, तो क्या हम उसको separate कर सकते हैं, जैसे कि मालो, अगर sand और वाटर का हमने solution लिया था, अगर हम उसको undisturbed छोड़ देते हैं, तो कुछ टाइन के बाद क्या होंगे, जो sand के particles होंगे, वो नीचे settle down होना start कर देंगे, लेकिन क्या homogeneous mixture के जो particles होंगे, वो settle down होना start करेंगे, नहीं, वो कभी भी settle down नहीं होते हैं, तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, फिप्थ हो जाएगा हमारा, the solute particles, the solute particles, do not settle down, do not settle down, when left undisturbed, ठीके, जैब हम उसको undisturbed छोड़ देंगे, तो वो settle down नहीं होगा, ओके, clear है, ठीक है, यहां पर हमने देखा property of solution, अब हम बात करेंगे alloy की, क्योंकि alloy भी क्या है, एक type का mixture ही है, अभी हमने solution देखा, solution is a type of mixture, अब हम देखते हैं alloy के बारे में की alloy क्या है, alloy, alloy क्या होता है, alloy is a type of mixture when, metal, metal, या फिर metal, non-metal आपस में combine होके, एक नया product देते हैं, उसको हम बोलते हैं alloy, alloy क्यों important है, क्योंकि जब दो metal, मान दो metal है, अलगलों की property है, जब उन दोनों को हम add कर देंगे, तो तीसरी property मिलेगी, जब उन दोनों से काफे बहतर होगी, हाँ, अच्छी tensile होगी, अच्छा उसका heating power होगा, means वो ज़्यादा temperature को bear कर सकता है, बहुत ज़्यादा hard होगा, ठीक है, जब दो अलग-अलग metal को हम combine करेंगे, इसलिए हम alloy बनाते हैं, alloy में क्या लिखेंगे कि alloy होता क्या है, तो यह हो जाएगा, mixture of, alloy is a mixture of, mixture of two or more, two or more metals, two or more metals, or a metal and a non-metal, metal और a non-metal, या तो दो या फिर दो से ज़्यादा metal को combine करके alloy बना लो, या फिर metal और non-metal की combination से हम alloy बना सकते हैं, ठीक है, अब देखो, अभी हमने alloy के बारे में जाना, कि हम उसको ऐसे क्या कर सकते हैं, combine कर सकते हैं, ऐसे metal और non-metal को combine करके हम alloy बना सकते हैं, जिनकी property बिल्कुल different होगी, जिन metal को हमने combine किया है, ओके, अब क्या हम ऐसे alloy को separate कर सकते हैं, देखो, नहीं कर सकते हैं ऐसे alloy को separate, हमने उनको chemically bound कर दिया है, ठीक है, हमने उसको ऐसे attach कर दिया कि अब separate कर पाना बहुत जादा difficult हो जाएगा, जैसे कि हम brass की बात करें, तो brass क्या होता है, वो zinc और tin से मिलके बनता है, तो उनका कुछ fix composition होता है कि 30% और 70% से मिलके बनाया जाता है, बटम उसको अपने हातों से separate तो नहीं कर सकते हैं, किसी भी alloy को, या फिर कभी आपको अगर आपने कहीं participate किया होगा, ठीक है, तो आपको अगर bronze medal मिला होगा, तो bronze medal is also an alloy, तो आप bronze medal को जब आप देखोगे, तो आप उसको देखके ऐसे नहीं कर सकते, कि उसको अलग कर सकते हैं, कि उनकी composition को हमने अलग-अलग कर दिया, ठीक है, तो क्या लिखेंगे, alloy cannot be separated, alloys cannot be separated, alloy cannot be separated into their compounds, into their compounds by physical method, हम physical method से इसको separate नहीं कर सकते, जैसे हमने solution को भी हम physical method से separate नहीं कर सकते हैं, filtration method हमने use किया था, बट क्या हम solution को separate कर पाए थे, solute को solvent से अलग कर पाए थे, नहीं कर पाए थे, ऐसे ही alloy में हम physical method से separate नहीं कर सकते हैं, ठीके, alloy cannot be separated into their compounds by the physical method, ठीके, but still the alloy is considered as a mixture. ठीके, but still alloy is considered, but still alloy is considered, considered as a mixture. because it shows the property of its constituents, जो भी constituents से मिलके बना हैं, वो उनकी अलगलग property शो जरूर करेगा, ठीके, mixture. because it shows the property, because it shows the property of its constituents. and it can have, and can have variable composition, and can have variable, and can have variable composition. and it can have variable composition, clear है, यहाँ पर example की, अगर अब बात करें, तो क्या लिया था, हमने ब्रास लिया था, ठीके, जो कि टिन नहीं, ब्रास कॉपर और जिंक से मिलके बनता है, जिसमें जो copper होता है, वो 30% होता है, और copper जो है, वो 70% है, ठीके, यह है alloy, ऐसे बहुत सारे alloys होते हैं, और उनमें different, different, क्या होते हैं, compositions होते हैं, जैसे अगर हमने bronze लिया, तो उसके अंदर दूसरे metals present होंगे, उनका composition percent wise आलग होगा, ठीके, clear हैं, तो आज की class में हमने क्या-क्या पढ़ा, आज की class में इतना ही रहने देते हैं, बस एक बार क्या करते हैं, conclude कर लेते हमने क्या-क्या पढ़ा हैं, सबसे पहले हमने देखा कि pure matter क्या होता है, ठीके, कैसे बोलेंगे कि कोई भी substance pure है की नहीं है, उसके बाद हमने classification किया है, हमने classification किया, classification के बाद हमने mixtures की बारे में पढ़ा, जिसमें हमने homogenous, heterogeneous, उसके बाद हमने solution देखा, solution में हमने solution की सारे properties पढ़ी हैं, and then alloys किया, ठीके, तो आज की class में हमने इतना cover किया है, सेम चीज हम next class में क्या करेंगी, एक बार NCRT से read कर लेंगे, ठीके, कि अगर कुछ भी चीज छूट गया हो, तो हम बहां से cover कर सकते हैं, ओके, आज की class के लिए इतना ही, बाकी next class में मिलते हैं NCRT reading के साथ, ओके, थाइंक यू,